अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चैनल को स्क्राइब नहीं किया है तो जल से कर दें ताकि हमारे नए वीडियो अब तक जल से जल फुक्त दें ठीक है आज चो मैं आपने सामने टापिक लेका आया हम वह है सेक्षन फॉर्मेशन के बारे में ठीक है फ्रेंट्स और वीडियो सुरू करने से पहले में आपको बता लूँ किसे पहले मैं मैं एंचसी के बहुत सारे वीडियो अप्लोड कर लिया हूँ अगर आप अभी तब देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक बेज दूँगा आप सारे देख रहे हैं चाहे वो ऑफसेकर ट्रेनिंग हो चाहे वो जजिंग डिस्टंस हो चाहे वो एंचसी के सिलेवर्स की बात कर रहे है या 2018 का कोशिन पेपर हो या गलिंट्री अबोड्स हो या बहुत सा में अब उस 10 जवान को युद के दर्मयान में किस तरह से अज़ेस्ट के रहे मतलुक को आहा रहना ज़ारिंगो सब से एक वर्टिकल लाइब यह जासे लाग पोशन, नमबर बन जबान यह दिखे, सामने फेस, नमबर टू जबान हाफ राइट फेस और नमबर फिरी जो है, वो सेक्शन कमांडर होगा, यह जो मैंने आपने बता देना कि यह जो इस तरह का जो भी होते हैं, यह सेक्शन कमांडर, सेक्शन, सीडी आर, कमांडर, ठीक है, और नमबर फोल्ट वाले, जो है, वो भी हाफ राइट में होगे, नमबर फिर्ट वाले, हाफ लेफ्ट में, नमबर लेफ्ट में, नमबर सिक्शन, हाफ राइट, फिर नमबर एट, हाफ राइट, ठीक है, फिर नाइफ नमबर पूर लेफ्ट में है पूरे लेफ्ट में और नमबर टेन में किसे नीचे की तरह यहीं फर्मिशन है यह का फर्मिशन में जब सक्षिन में जब मैंने वोपन पढ़ाया था तब भी मैंने बता रहा है वो भी विडियो आप देख सकते है ठीक है तो यह कौन सा है यह सिंगल फाइल सा वन पाईल वे गन है रहे एक वेसरा बीच में आ है और यह रहे छाएंप एक लोग आचिए और यहां जो यह है section command ठीक है तो यह दो यह दो लाइन ऐसे लग गए एक आगे में जवान और बीच में section command तो यह कुछ इस तरह का से मैं आपको दिखाई देता है सेम उसी पर लेका का यह देखिए एक जवान सबसे आगे में है ठीक है और इधर दो जवान एक जवान यह दो जवान है इनकी यह जो एरो में डिखा रहा है यह एक के direction है इधर face करने है ठीक है उसके बाद यह बीच में section commander यह देखिए दो जवान इस साइड एक protection इस साइड protection देखिए और फिर इधर से दो जवान इधर से एक जवान और यह पीछी बाद समझें तो यह कौन सा फोर्मेशन यह देखिए डामेड फोर्मेशन इससे क्यों होता है ना फिर next है arrow head formation arrow head मतलब कुछ इस तरह का arrow बनागे arrow head यह देखिए यह देखिए आप यह ध्यान दो य तो इसको बताए arrow head formation section commander होंगे बीच में और उसको दो साइट से protection देखिए इनकी जो direction है यह पूरे left है ना और यह पूरे right left side वाले left को face करें का right side वाले right को से और जो सबसे आगे है वो आगे है ना और बीच में आपके section commander होंगे ठीक है यह section commander ठीक है number 5 क्या है spare head formation spare head मतलब यह जाद रही हम ऐसे करते हमें सा arrow नहीं करते है यह spare head formation यह देख लोगे spare head यह बीच से इस तरह को पुछा है spare head formation तो जो left side वाले होंगे ना यह देखिए left side वाले का यह दोनों को face है left side है आगे वाले तो आगे को face करें right side वाले दोनों को face है right side वीच में section commander और एक side है जो पीछे को face करें और एक यहा जबान एक इधर जबान और एक नेची के लिए तो यह कुंसा है spare head formation ठीक और number last क्या है extended line formation extended line मत तो सीधा पूर सारे एक सीधा में आजाएंगे तो ओगे extended line formation यह दो extended line सारों की face आगे और यह जब lastly जब वहर खतर मदेता है तो जब search होता है उस time का यह formation होता है extended line function तो section formation कितने टेक हो गए six section के एक section कितने जबान दस number one क्या है single file formation मतब सारे जबान एक similar line भाउंगे ठीक है number two file formation मतब यह दो file हो गए और एक आगे और बीच में section commander ठीक है number three diamond formation diamond के safe का यह देखे एक गदो को इस सब्सक्राइब के safe को है bet where that's the स्पेर के तरह से कुछ फॉर्मिशन करेंगे है यह देख लो लेट सब्सक्राइब को राट सब्सक्राइब को फिस एक नीचे एक ऊपर बीच में सेक्शन कमांडर और फिर तीन उसको पीचे से प्रोड़क्शन ठीक है और लास्ट है सारे साम्झे फेस एक सीधा करके और आगे तो यह वीडियो को देखके एजानस में अच्छे मांक्सलाइब और यह कोश्यों जबर लीग वूचिजा है जैसे जटिंग इस्टन्स हो रहे हैं, सक्षन फर्मिशन हो रहे हैं, यह FCBC कोशन्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, यह VVI कोशन्स हैं, जैसे C या B के खजाम में किसी में भी पूस दिया जाता है, तो आप तो यह ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, और इसके बाद है प्लाटून फर्मिशन के बारे में, ठीक है, अब जस्ट नदारावाद प्लाटून फर्मिशन क्या होती है, यह section फर्मिशन 6 हो गए, अब इ प्लाटून फर्मिशन, ठीक है, अब शेक्ष्टे होती है, तो आवि बोले क्या, एक section में केतने ज़वान होते हैं, अब यह दस जवान का जो तीन सेक्षण होगा तीन सेक्षण मिलाके एक बनाएगा प्लाट्रूम तो एक सेक्षण मिलाके बनाएगा एक प्लाट्रूम जो इसका फ़र्मेशन की इस तरह से होता है मैं आपको यह बताता देखे इसका फ़र्मेशन बहुत ही सिंपल है इसका फ़र्मेशन जैसे हम आपको बता है एक सेक्षण यह रहा है एक सेक्षण ठीक है यह एक सेक्षण ठीक है अगर सेक्षण की हम जैसे बात कहता है अगर सबसे पहता जो प्लाट्रूम फ़र्मेशन होता होता है वन अब ठी यह है 1 आप, तीन जो section है, तीन section, आप 1 आप मतलब एक ताकु में पछाएं, तीन section में यह देखरें, एक प्लाटम्ट में किता section होगे, एक प्लाटम्ट में 3 section, इन वोगे, एक section 2 section 3 section. वहाँ तो यह थो तीन सेक्ष़एं, यहां पर डूल है, 1 अपतब 1 आगे 2 पीछे, यह हो गया 1 और यह हो गया 1 अप फलू लीछ, यह हो गया 1 आप फ़रूतिंशें इल्भव 2 मतंब 2 तो अभी किते नहांगे? 2 ऊपर होंगे 1,2 और यह 1 यह 1 यह 2 और 3 यह देखो true up होगा? और number 3 क्या है? 3 अब 3 अब 3 up मतंब 3 का मतंब 3 इन हो नहांगे 3 मतंब 3 सामदे रहें यह 1 ,2 यह 3 यह number 1 ,2 section ,3 section तो ये इस विडियो में पुरा सक्षिन फर्मेशन और ये प्लाटन फर्मेशन का पुरा कबर होगे